हेलो दोस्तों, जिसने भी CA FOUNDATION दिसंबर 2022 का एग्ज़ाम दिया था और वो क्लियर नहीं कर पाए, चाहे उनका कितना भी अटेम्प्ट हो रहा हो, और अगर वो चाहते हैं कि यार उनका Certified Copy उनके हाथ में मिले, तो मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप RTI के थ्रू सिर्फ दस रुपये में अपना CA FOUNDATION दिसंबर 2022 का ओरिजिनल Certified Copy मंगा लेंगे, जो कि 30 दिन के अंदर आपको ईमेल पर रिसीव होता है। तो इस वीडियो को अंत तक देखना। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हर वो प्रोसेस के बारे में कि कैसे तुम RTI के थ्रू आप अपने CA FOUNDATION दिसंबर 2022 के कॉपी को आ, मंगवा सकते हैं RTI के थ्रू। तो अगर चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करो और वीडियो को जरूर से लाइक करना, और हर वो CA FOUNDATION दिसंबर 2022 स्टूडेंट को शेयर करना ये वीडियो, जो लोग यार क्लियर नहीं कर पाए। मैं उन सभी के साथ हूँ जिन जिन्होंने क्लियर नहीं कर पाया। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और क्या प्रोसेस रहने वाला है, क्या-क्या आपको डॉक्यूमेंटेशन चाहिए, वो सभी हम अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे भी देखेंगे। और अभी भी मैं आपको बता देता हूँ कि जो भी आपका CA FOUNDATION दिसंबर 2022 का Admit Card था, जो आप ऑनलाइन डाउनलोड करते थे पीडीएफ के माध्यम से, तो वो पीडीएफ आपके मोबाइल में होना चाहिए, वो पीडीएफ आपके सिस्टम लैपटॉप्स में होना चाहिए, जो कि RTI के वेबसाइट पे अपलोड करने के लिए एज अ सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट मांगा जाता है। उसके साथ-साथ एक सैंपल, एक नोट भी मांगा जाता है कि यार क्या तुम एक्चुअली में डिटेल्स डाल रहे हो जो ICAI के पास जाए और ICAI तुम्हारा Certified Copy भैया तुम तक पहुंचा दे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्या क्या प्रोसेस रहने वाला है। उसके लिए हम अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे चलेंगे और फिर से कह रहा हूँ, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना वीडियो को। सबसे पहले देखते हैं कि यार हम अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे आ चुके हैं। अब देखते हैं कि क्या ऐसे प्रोसेस हैं जिससे कि आप अपने कॉपी को अपने घर पे मंगा सकते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे कि क्या-क्या डॉक्यूमेंटेशन चाहिए, ठीक है। यहाँ पे तुम लोग देख सकते हो कि यहाँ पे Admit Card का पीडीएफ दिया हुआ है। जो भी स्टूडेंट हो, तुम्हारा Admit Card का जो पीडीएफ होगा, जो ऑनलाइन वेबसाइट से डाउनलोड हुआ होगा, अगर तुम्हारे पास है तो तुम यहाँ पे डाउनलोड किया हुआ रख लेना, और अगर नहीं है तो यहाँ डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दूंगा, वहाँ से तुम डाउनलोड कर पाओगे। आज भी मेरे पास वो लिंक है, तो चिंता मत करना कि यार तुम्हारे पास Admit Card नहीं है। सबसे पहले बात करते हैं कि ये Admit Card का पीडीएफ होना चाहिए। उसके बाद तुम्हारे पास एक सैंपल होना चाहिए जिसमें एक डॉक्यूमेंट इंफॉर्मेशन डाला जाता है कि यार क्या-क्या होना चाहिए। इस सैंपल फॉर्मेट को मैं तुम्हें डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहां पे तुम लोग डाउनलोड कर लेना या फिर तुम लोग सेव कर सकते हो। तो अब बात करते हैं यार कि RTI में क्या करें। सबसे पहले अपने क्रोम ब्राउज़र को ओपन करो, यहाँ पे सर्च करो RTI online.
ठीक है। अब यहाँ पे सर्च करने के बाद आता है RTI online, जो टॉप पे तुमको पोर्टल दिख रहा है इस पर क्लिक कर दो। क्लिक करने के बाद यहाँ पे मोदी जी हमारे सामने आ चुके हैं और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि कुछ ऑप्शंस ऊपर में दिख रहा है, home, submit request, submit first appeal, view status and view history. तो यहाँ पे कुछ नहीं करना है, यहाँ पे तुमको करना है सबमिट रिक्वेस्ट, ठीक है, क्योंकि तुम RTI के थ्रू ICAI को रिक्वेस्ट कर रहे हो कि भैया प्लीज़ दे दो मेरा कॉपी, हमको पता तो चले कि मेरा गलती क्या है। यार अगर पास भी हो गए हो तो यार अपनी अपनी काबिलियत को देखो यार कि क्या तुमने एक्चुअली एग्ज़ाम में किया है, जिससे कि तुम दूसरे को सजेस्ट कर सको कि ये ये करना और ये ये नहीं करना। चलिए नीचे देखते हैं, यहाँ पे तुमको टर्म्स एंड अग्रीमेंट को Apply कर देना है, सबमिट कर देना है। इसके बाद देखो यहाँ पे तुम्हारा पोर्टल निकल के आ जाएगा, जो भी डॉक्यूमेंटेशन चाहिए, इन्फॉर्मेशन चाहिए। सबसे पहले पूछ रहा है सेलेक्ट मिनिस्ट्री, मतलब मंत्रालय बताना है भैया, तो ये तुम्हारा कॉर्पोरेट अफेयर में आता है, तो यहाँ पे एम एम करोगे तो यहाँ पे तुम्हारा निकल कर आ जाएगा ministry of corporate affair. ICAI एक एनपीओ है जो कि कॉर्पोरेट अफेयर्स की तरह कंडक्ट होता है। उसके बाद पब्लिक अथॉरिटी बोल रहा है, तो यहाँ पे तुमको टी करना है। टी करने के बाद यहाँ पे देखो आ जाता है the institute of chartered accountants of India, तो इसको सेलेक्ट करने के बाद इसको ओके कर दो। ओके करने के बाद जो तुम्हारा रजिस्टर्ड ईमेल आईडी है, जिस जिस ईमेल आईडी पे तुम अपना कॉपी मंगाना चाहते हो वहाँ पे ये ईमेल ज़रूर से डालना। तो भैया मेरा ईमेल, मान लो हम किसी का ईमेल डालते हैं यहाँ पे, मैं Apply भी करके देखूंगा, बाद में तुम पेमेंट कर लेना खुद से, एटलीस्ट पेमेंट तो खुद से कर लो यार प्लीज़। देखो ईमेल हम लेट से डाल देते हैं, ईमेल मैंने डाल दिया। इसके बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल रहा है, मोबाइल नंबर वही डालना है जिसमें रिचार्ज करवा के रखे हुए हो, जिस पे एसएमएस आता है भैया, क्योंकि RTI का OTP नहीं आएगा अगर तुमने रिचार्ज नहीं किया है तो, ठीक है। अब लेट से यहाँ पे देख सकते हैं कि कंफर्मेशन ईमेल पहले नंबर मांग रहा है, न्यू नंबर मांग रहा है तो डाल देते हैं, नंबर डाल दिए। यहाँ पे कंफर्म ईमेल डाल रहा है तो जो पहले ईमेल डाले हो उसी को दोबारा डाल देना। चलिए हम लोग ईमेल डाल दिए, मोबाइल नंबर डाल दिए, हम लोग मंत्रालय डाल दिए, हम लोग जो भी डिपार्टमेंट में हम लोग Apply करना चाहते हैं कि भैया कहाँ से कॉपी चाहिए वहाँ पे वो आ गया है। अब आगे बोलता है कि कैंडिडेट का नाम बता दो, तो कैपिटल लेटर में हमेशा नाम डालना। लो कैपिटल लेटर में नाम डाल दिए। अब जेंडर मेल फीमेल ट्रांसजेंडर जो भी हो, जो भी थर्ड पार्टी हो तुम डाल देना। एड्रेस भैया कुछ भी डाल दो, इंपॉर्टेंट ज़्यादा नहीं है, तो तुम्हारा जो करंट करस्पॉन्डेंस एड्रेस है वो डाल सकते हो।
अब बोल रहा है पिन कोड, तो पिन कोड अपना डाल देना यार, अपना एरिया का जो भी पिन कोड तुम्हारा होगा वो तुम डाल देना, ठीक है, हो गया। अब उसके बाद क्या बोल रहा है भैया, तुम इंडिया में हो या अदर कंट्री में हो। अदर कंट्री में जैसे भूटान, नेपाल, जो भी इंडिया का बॉर्डरिंग कंट्री है, जो भी नेबरिंग कंट्री है, उसका तुमको भी यहाँ पे मिल जाएगा। इंडिया सेलेक्ट कर लेना, स्टेट तुम्हारा जो भी है वो डाल देना। यहाँ पे रूरल हो, शहरी क्षेत्र में हो या फिर ग्रामीण क्षेत्र में हो, तो यहाँ पे तुम लोग रूरल भी डाल सकते हो, अर्बन भी डाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अब डाल देते हैं कि यार पढ़े लिखे हो या नहीं हो, तो पढ़े लिखे हो तो कहाँ तक पढ़े लिखे हो, यहाँ पे बोल दिया ट्वेल्थ क्लास से नीचे हो। अगर ट्वेल्थ क्लास से नीचे हो तो भैया तुम CA कर कैसे रहे हो। अब देखिए ग्रेजुएट हो तो यहाँ पे ट्वेल्थ पास हो तो जो भी है डाल देना। यहाँ पे फिर से मोबाइल नंबर मांग रहा है तो तुम दे दो, ओके। यहाँ पे हम लोग मोबाइल नंबर डाल दिए हैं। अब भाई सिटीजनशिप इंडियन हो या फिर नेपाली हो या फिर और भी कोई कंट्री में हो। उसके बाद बोल रहा है कि आप पॉवर्टी लाइन से नीचे हो, जो भी मान लो शेड्यूल कास्ट है या फिर शेड्यूल ट्राइबल है, एस टी एस सी वाले हो, तो यहाँ पे तुम यस नो डालकर अपना बी पी ओ नंबर डाल सकते हो। जो भी सरकार के द्वारा तुमको आरक्षण मिलता है उसका एक इन्फॉर्मेशन डालना होगा। जैसे मान लो यस करते हैं तो यहाँ पे देखो बी पी ओ कार्ड नंबर मांग रहा है, उसका इशू ऑफ ईयर मांग रहा है, फिर तुम्हारा कौन सा अथॉरिटी के द्वारा बी पी एन अप्लाई हुआ है, तो वो सब डिटेल डालना होगा। अगर जनरल कैटेगरी हो तो इसको नो रखना है, ये सब डालने की ज़रूरत नहीं है। देखो यहाँ पे मांग रहा है कि भैया सैम्पल कैरेक्टर बताओ, RTI को कौन सा इन्फॉर्मेशन देकर तुम ICAI को Apply कर रहे हो। तो यहाँ पे तुमको मैंने जैसे बताया था कि यहाँ पे मैं ऑलरेडी ये सैम्पल क्रिएट किया हुआ हूँ, तो ये जो है यहाँ पे मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। तो ये देखो यहाँ पे डिटेल सारा डाला हुआ है। ये डिटेल मैं तुमको डिस्क्रिप्शन के लिंक में भी दे रहा हूँ, तो उसको तुम लोग कॉपी करके डाल लेना। यहाँ पे तुम लोग डाल के कंट्रोल सी कर लो, और कंट्रोल सी करने के बाद सीधी सी बात है यहाँ पे डाल देना है तुम्हारा, जस्ट सेकेंड, कंट्रोल भी। देखो यहाँ पे इंसर्ट हो गया। अब चेक कर लेना कि यार सब सही है कि नहीं। यहाँ पे देख लो, to the additional secretary examination ICAI ICAI Bhawan, address दिया हुआ है। Subject क्या है, Subject खासकर यहाँ पे डालना certified copy for CA foundation December 2022 examination. ये तुम्हारा रूल और एक्ट आ रहा है, किस एक्ट के तहत तुमको Apply कर रहे हो। और यहाँ पे तुम अपना कैंडिडेट नाम डाल देना, जैसे नाम डाला हुआ है उसका Date of Birth ऑब्लिक करके डालना, फिर फादर ऑफ Fathers Name डाल देना, नम Contact नंबर ज़रूर डालना। उसके बाद ईमेल, जो तुम ईमेल डाल रहे हो जहाँ पर कॉपी चाहिए उसका भी इंफॉर्मेशन डालना वहाँ। फिर जो हमारा जो ICAI के द्वारा रजिस्ट्रेशन नंबर दिया जाता है, जो कि CRO होता है, NRO होता है, WRO होता है, और भी जितने भी रीजन है उसके तहत होता है तुम्हारा रजिस्ट्रेशन नंबर, तो वो भी डाल देना। एग्जामिनेशन कौन सा दिए थे, कौन से मंथ में दिए थे, ईयर कौन सा था, तुम्हारा रोल नंबर क्या है, ये सारे चीज़ों को डालना है। साथ में तो उसके बाद पेपर नंबर डाला हुआ रहेगा इस इस सारे इन्फॉर्मेशन को मैं तुमको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो मैच करके ही Apply करना भैया, कुछ भी गलती मत करना, वरना हो सकता है कि तुम इंतजार करते रह जाओ और भैया कॉपी तुम्हारा आए ही नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे विथ रिगार्ड करके नाम डाल देना और अपना रजिस्ट्रेशन नंबर जरूर डाल देना, क्योंकि ये सभी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब बोल रहा है सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट, जो मैंने तुम्हें कहा था कि ICAI के द्वारा जो तुम्हारा Admit Card आता है उसको यहाँ पे अपलोड करना है। तो यहाँ पे सिंपली तुम सेलेक्ट कर लो जो भी पीडीएफ होगा तुम्हारा Admit Card का, ठीक है। अब यहाँ पे कप्चा मांग रहा है, तो कप्चा eight seven zero three nine two, ठीक है, ओके, कप्चा डाल दिए। अब इस सारे इन्फॉर्मेशन को डालने के बाद कंफर्म कर लो कि यार सब सही है भी कि नहीं। तो ministry, ministry of corporate affair है, authority, institute of chartered accountant of India, ठीक है। ईमेल का मैच कर लेना कि कोई छोटा बड़ा है कि नहीं, या फिर नंबर ठीक से है कि नहीं, ठीक है, ठीक है, ठीक है। कैंडिडेट नेम डाल देना, कैपिटल में होना चाहिए। एड्रेस तुम जितना भी डालो कोई दिक्कत नहीं है, मेल से मतलब है तुमको कॉपी चाहिए मेल पे, ना कि तुमको फिजिकली आएगा। जेंडर देख लेना मेल, और यहाँ पे तुम्हारा एरिया कोड याद से याद रखना यार, पिन कोड सही से बताना, आठ सौ एक पाँच सौ तीन मेरा है। और यहाँ पे तुम्हारा इंडिया स्टेट बिहार हो गया, फिर तुम्हारा रूरल अर्बन हो, लिटरेट हो तो कहाँ तक लिटरेट हो, ग्रेजुएट हो, ट्वेल्थ पास हो, ये सभी चीज़ें देख लेना, मोबाइल नंबर वेरीफाई कर लेना। चलिए ठीक है, बाकी सब ठीक है। I hope तुमको ये सभी चीज़ समझ में आ गया। अब आप एक आगे देखते हैं कि यार आगे क्या कहता है। यहाँ पे ऑप्शन दे रहा है तुमको मेक पेमेंट, अब पेमेंट करो। अब देखते हैं भैया कि पेमेंट कैसे करना है। तो यहाँ पे अगर तो दोस्तों लीजिए, फाइनली हम अपने सिस्टम पर जाकर, अपने लैपटॉप पे जाकर सारा प्रोसेस को बता दिया कि कैसे तुम RTI के थ्रू अपने CA Foundation दिसंबर 2022 का कॉपी को Apply कर सकते हो। तो I hope तुमको इस वीडियो से समझ में आ गया होगा कि यार RTI में कैसे हम लोग Apply करेंगे, कौन सा डॉक्यूमेंट हमको सपोर्टिंग में डालना है, कौन सा हमको सैंपल डालना है, सारा चीज़ डिस्क्रिप्शन में रहेगा, तो चिंता मत करना। अगर तुम्हारा Admit Card डाउनलोड नहीं है, पीडीएफ नहीं है, तो डिस्क्रिप्शन में एक लिंक भी रहेगा, वहाँ से तुम लोग आज भी अपना दिसंबर 2022 का रिजल्ट को डाउनलोड कर सकते हो। तो उस लिंक पर क्लिक करके अपना डाउनलोड कर लेना और तुम्हारा कॉपी 30 दिन के अंदर आ जाएगा। तो I hope तुमको इस वीडियो से कुछ हेल्प हुआ होगा, और अगर हेल्प हुआ है तो प्लीज़ लाइक करके ही जाना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ही करना, क्योंकि इस चैनल पर सिर्फ आपके CA जर्नी से हेल्पफुल रिलेटेड कंटेंट आते हैं और आते रहेंगे। तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना और सपोर्ट करें हमारे छोटे से CA कम्युनिटी को बड़े कम्युनिटी में बिल्ड करने के लिए, ग्रो करने के लिए। तो I hope तुमको ये वीडियो पसंद आया होगा। चलिए आज के इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।